वाइज ये देखिए काफी पुराना किला है और इसके आप वाइज देख सकते हैं इसका ये जो किले का जो ना मैं एंटिगेट हुआ करता था काफी बड़ा ये किला है रानी का किला है आप लोग खैरियस से होंगे आज मैं आप लोगों के लेकर आया हूँ शावाद रामपुर जिले में जो की एक रजबा है शावाद वहाँ पर एक किला है रानी का किला जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं काफी पुराना किला किले को मैं आपको पूरा एक्सप्लोर कराऊंगा और इसका इत्याद बताऊंगा और इस किले को ना गाइस किला भी कहा जाता है तो अभी चाहिए चलते हैं अंदर और करते हैं एक्सप्लोर इस किले को तो गाइस आभी देख सकते हैं इसका ये मैन गेट है जो की रानी के किले में ज जा रहा हूँ आप लोगों को किला दिखाने के लिए और ये काफी जरजर हालत में ये किला हो चुका है और ये देखिया ठारमी शदाबदी में बना हुआ ये किला और ये किले के अंदर में एने एंट्री करती है तो ये इसके आसपास का एरिया देख सकते हैं गाइस तो ये तो ये काफी पुराना किला है और इसका का इतिया वाला हूँ इस वीडियो में तो अभी पेलेह इसका एक्सेक्चर हम एक्स्टॉर कर लेते हैं इस किले का थो ये किले की घ्िवारे है रादर है। रानी की किलह में, तो आप लेकि कि किस extraordinary का उन्हाइए। पहले आपको मैं इसका एक्सेक्शर दिखा देता हूँ यह देखाई और यह काफी पुराना किला है तो इसमें पूरा अभी इस किले के अंदर एंट्री नहीं है बाकी मैं बाहर से यह किले आपको एक्सप्लॉर करा दूँगा तो यह देख सकते हैं आप तो अभी चल रहे है इस किले की दूसरी साइट में और इस किले को हम पुरा करने वाले एक्सप्लॉर अब अब आज़िए देखिए काफी पुराना किला है और इसके आप बाहर का वीव आप भी देख सकते हैं यह देखिए और इसके अंदर आप सारी इस किले में आपको मेरावे देखने को मिल सकते हैं क्योंकि इसमें अंदर जाना इसमें अलाउट नहीं है तो अभी यहां से आपको इसका पूरा यह दिखाते था हूं तो यह देख सकते हैं यह इस किले में अंदर जाने यह गेट वहा गड़ते थे जो कि अब यह गेट बंद हो चुके हैं क्योंकि इसमें अंदर जान जो कि मैं आज आप लोगों को यह लोकेशन एक्सप्लोर करा रहा हूँ तो यह देख सकते हैं गाइस यह देखिए और यह इसकी दिवारे देख सकते हैं यह देखिए गाइस काफी पुरानी यह तो यह गिला जो है ना अठार्वी शातावदी में बना हुआ है और जो कि यह किला कहा जाता है इस किले को गानी का किले के नाम से किला मशूर है और यह जो किला आपको यहां आप आ सकते हैं और इसके जो लोकेशन हैं वो हैं शाहबाद शाहबाद रामपूर जिला क्योंकि शाहबाद एक खसबा है जो कि वहां पर आपको यह किले की लोकेशन मिलेगी और इस किले में आपको आ सकते हैं और इस किले को आप एक्स्प्लॉर कर सकते हैं पुरे को और इसका काफी पुराना इतियास है गाईज और इसका इतियास मैं आपको पूरा इस वीडियो में बताऊँगा और इसकी आप पुरानी दिवारे देख सकते हैं और महरा पे इसकी देखिए और इसके जो पिलर है वो आप देख सकते हैं तो देखिए गई इनोंने पूरे रास्ते अंदर जाने के इनोंने बंद कर दी हैं यहां से यहां से अंदर एंट्री हुआ करती थी तो यह देख सकते का यह देकिए गाईज। यह पूरा खंडल में किला तब्दील हो चुका एं तो इसकी पडार ने की देक्टे हैं। और यह भी रास्ता है अंदर का, किलिये में अंदर जाने का रास्ता बंद है और अभी मैं आपको जैसमें सरंग है वह भी मैं आपको दिखाने विलाऊँ, तो ये देख सकते हैं, गईज, ये दिखए, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, क्योंकि अंदर का रास्ता बंध ये गाईज, और बाकी इसकी मोई शनॐ से आप एक्सप्लॉर कर सकते हैं, करता है की वह देख सकते हैं काफी सुन्दर यह किला हुआ कर था यह देख सकते हैं ओस्वाइब कर सकते हैं तो बाइज यह देख सकते हैं यह आपको आपको यहां पर देखने यहां से सीधी, रामपर की तरफ की सुरंग निकल गई था तो यहां से आस पास का वियू लेखिए यहां काफी रही सुरंग है यह देखिए गाइज यह जो रही है यहां से इसके लिए से रामपूर यह सुरंग निकली हुई यह रामपुर के लिए और यह पूरा खंडल आप यहां पर देख सकते हैं पूरा और यह सामने आप देख सकते हैं यह जो है यह तबेला है घोड़े का तबेला है यह पूरा रामपुर के नवाबो और छेत्रकी रानियों के शासनकाल से जुड़ा हुआ है और इसे इस छेत् प्रवदी संस्क्रिती और अजनितिक धरौर का पिर्थिक माना जाता है। रानी का किला अटारवी शताबदी में बनाया गया था। इसका निमार रामपुर के नावाव के शासनकाल में हुआ जो उस समय छेत्र के शासक थे। इस किले का नाम रानी का किला इसमिये परा क्यूंकि इसे शाबाद के नावाव की रानी के लिए बनवाया गया था। इस किले का निमा मुखे रूप से रानी के आवास और सुरक्षा के लिए किया गया था। किला शाबात कजबे की फर्मुक पहाड़ी पर इस्टिख है जिससे ये उस समय के समारी दिर्शिकोर्ण से अंतियंत महतपूर था जिसे उचे बुर्ज और मोटी दिवारे इसे आभेद बनाती हैं और दुश्वनों से सुरक्षा परदान करती थी रामी का किला मुगरव राजपूर वास्तुकला का बहतरी उधारण है इस दिले की संड़चना में पत्थरों चूने का परियोग किया गया है और ये उस समय की आधित्त्रिय स्थाप्तिय शेली को दर्शाता है किले में कई परमुक संड़चना हैं जिनमें मुख्य महल आगन बुर्च और सुरक्षा मक दिवारे शामिल हैं इसके उचे बुर्च से फूरे छेत्र की निगरानी की जा सकती की जो इसे अरुमिटिक दिल्ष्टिय से महतंपुन बनाना था किले के भीतर कई सुरंग और मार्ग भी बनाए गए थे जो युद या आपाद इस दिकी में रानियों और उनके परिवार के लिए इनके रास्ते में के रूप में काम करते थे रानी का किला रामपुर राज्य थे नवाबो के उध्यास्व गहराई बनाए से जुड़ा हुआ है इस किले का उख्यो नवाबो और उनकी रानियों द्वारा निवास और फेशासानिक कार्यों के लिए किया जाता था ये किला उस समय के राजमेती को समाजिक जीवन का केंदर था किला कई महतरपूर एतियासिक घटनाओं का साक्षी रहा इसके निर्मार के समय रामपूर राज्य मुगल समराज्य के अधीन था और इस किले का निर्मार नवाबों और शक्ति और प्रभाव को दर्शाने के लिए किया गया था इसके अलावा ये किला उस समय के युद और संगर्शों का भी गवा रहा है जिसमें नवाबों ने अपनी स्वंतर्रिता और समारिक महत्रुकों बनाए रखने के लिए संगर्श किया आज रानी का किला काफी हद तक खंडर में बदल चुका है लेकिन इसके अफशेश अभी भी इसकी गोर्शाली अतीप की कहानी बया करते हैं किले के खंडरों में अभी उस समय की शांदार थापती है कला की जलक देखी जा सकती है हलंकि ये किला अप यूग में नहीं है लेकिन ये एतियासिक और संस्रक्षिती दिर्शी से एक महत्फूर इस्थल बना हुआ है किले को संस्रक्षित करने के लिए इस्थानिये फिर्शासर और सरकार द्वारा परियास किया जा रहा है ताकि इसे एतियासिक धरोर के रूप में स्रक्षित किया जा सके और इसे पारियटक इस थलके रूप में विक्सित किया जा सके रानि का किलाव एक पर्मुक पार्यटल इस्ता के जहां इत्यास और इस्थापतिय कलावें रूची रखने वाले लोग आते हैं इस किले कोई इत्यासिकता और श्थापतिय शेली पार्यटल के लिए एक बड़ा आकरशक है किले के खंडरों के आसपास के सुन्दर पर्दिक दिर्शे भी देखे जा सकते हैं जो इसे और भी रूमाइंच बनाते हैं रानिक पिला शाबाद रामपूर भारती इत्यास का एक महत्रपूर हिस्सा है जो मुगल काली इस्थाप्तियों और नवाबों की संस्क्रिटी को दर्शाता है किला ना केवल एक एत्यासिक धरोड़ है बलकि यह उस समय के के समाजीक और राग्रतिक जीवन का पिर थी देख सकते हैं और ये उपर का portion आप देख सकते हैं second floor इसका यहाँ पर और ये देखिए दोनों तरह आप वो देख सकते हैं देखिए हर जगह इसमें महराब बनी हुई है और इधर की site में आपको ये बुर्ज मिल जाएंगे देखने को दो बड़े बुर्ज एक बुर्ज यह रहा और एक ब आप लोड़ कर लीजिए पूरे इस Kitchen को तो ये देख सकते हैं काफी पुराना घिला है और ये लाल इंटो से बना हुआ ये किला है और काफी संधर के ला गया करता था किसी मिलती रहे और गाइस यह पीछे मेरे आप देख सकते हैं यह तवेला है यह रोड़े का तैवेला हुआ करता था और यह साइट में न यह राणी का किला है जो की बहुत बड़ा किला है और इसका मेन इतियास आपको बताया है तो गाइस में चैनल को सब्सक्राइब जरू करना शेयर करना बेराइंग को प्रेस करना ताकि हर वीडियो की नाटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो गाइस इस ब्लोग को महीं हैं करता हूं मिलते हैं आपसे नेक्स ब्लोग में अफ़ता के लिए लिए लाहाफिस